सोलन में भाजपा ने अपना कार्यालय खोल दिया है। ये कार्यालय सोलन के केंद्र बिंदु माल रोड पर खोला गया है। अब इसी कार्यालय से सोलन नगर निगम का चुनाव जीतने की रणनीति बनाई जाएगी, जहाँ भाजपा के थिंक टैंक बैठेंगे और अपनी बिसात बिछाकर कांग्रेस को चित करने का प्रयास करेंगे। भाजपा के कार्यालय का शुभारंभ प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल ने किया। उन्होंने इस मौके पर अपने कार्यकर्ताओं को एकजुटता का संदेश दिया और कहा कि जयराम सरकार ने सोलन की जनता को बहुत कुछ दिया, अब सोलन शहर वासियों की बारी है कि वे भाजपा को नगर निगम का तोहफा उन्हें दें। स्वास्थ्य मंत्री राजीव सहजल ने कहा कि सोलन में भगवान हनुमान की पूजा कर कार्यालय का आरंभ किया गया है। उन्होंने कहा कि भाजपा की नगर निगम सोलन में बनेगी, इसलिए भाजपा कार्यकर्ता सभी एकजुट हैं। उन्होंने कहा कि जयराम ठाकुर ने न्यायकर्ता के रूप में सोलन में आए और उन्होंने सोलन की जनता की मांग पूर्ण करते हुए नगर निगम का तोहफा दिया है। कांग्रेस शहरवासियों के लिए ये महत्वपूर्ण फैसला नहीं ले पाई। उन्होंने नगर निगम बनाया होता तो आज सोलन की दशा कुछ और होती, लेकिन कांग्रेस ने सोलन की जनता के साथ केवल अन्याय किया है, जिसका खामियाजा उन्हें नगर निगम के चुनावों में भुगतना पड़ेगा।
हनुमान जी विजय को देने वाले हैं। हनुमान जी का पूजन करते हुए, उनका स्मरण करते हुए हमने आज यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के हमारा जो चुनाव कार्यालय है उसका शुभारंभ किया है और पूरे चुनाव की गतिविधियाँ जो हैं वो यहाँ से संचालित होंगी। सामान्य मुख्यमंत्री जी का भी दौरा जो है अभी हाल ही में सोलन का रहा है और वो कार्यक्रम जो है वो हर दृष्टि से उसको हम अत्यंत सफल कार्यक्रम मान सकते हैं। जो जनसमूह उसमें उबड़ा था और जो उत्साह लोगों में उस कार्यक्रम को लेकर के था और जिस प्रकार से सम्मानीय मुख्यमंत्री जी ने सोलन के लिए यहाँ की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए जो उन्होंने घोषणाएँ की हैं और भविष्य में भी जिस प्रकार से उन्होंने कहा है कि सरकार का पूरा सहयोग जो है यहाँ की समस्याओं को दूर करने में रहेगा और सरकार प्राथमिकता के ऊपर यहाँ की समस्याओं को लेगी और ये नगर निगम जो बनने जा रहा है ये भारतीय जनता पार्टी की देन है, सम्माननीय मुख्यमंत्री जी की देन है। और उन्होंने, जैसा कि मैंने उस दिन भी कहा था सम्माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रम के दौरान कि सम्माननीय मुख्यमंत्री जी एक न्यायकर्ता के रूप में जो है हमारे बीच में उस दिन उपस्थित हुए। आ, ये न्याय जो हुआ सोलन के साथ तो ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया, हमारे सम्माननीय मुख्यमंत्री ठाकुर जयराम जी ने किया। आ, वैसे तो ये नगर निगम हमको जो है वर्षों पूर्व मिल जाना चाहिए था और मिल जाता तो आज सोलन का स्वरूप जो है कुछ और होता। ये जो समस्याएँ देखने में आ रही होती आ रही हैं ये समस्याएँ यहाँ ना होती, लेकिन अंततोगत्वा अच्छी शुरुआत हुई है और आज हमारे चुनाव कार्यालय का भी जो है शुभारंभ हो गया है। और मैं बहुत दावे के साथ कह सकता हूं कि जिस प्रकार का माहौल जो है पूरे इस नगर निगम के इलाके में है, आ, मैं बहुत दावे के साथ कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की नगर निगम जो है इस बार निश्चित तौर से यहाँ पर बनेगी।